हाय दोस्तों, Shas Garden Tech Hindi channel में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे एलोवेरा के पौधे को ग्रो करने के बेहतरीन tips. पहले मेरे गार्डन में बस एक ही छोटा सा एलोवेरा का पौधा था, जिससे आज मैंने एलोवेरा का फॉरेस्ट ही अपने गार्डन में बना दिया है। कैसे मैंने इतने सारे एलोवेरा के पौधे को ग्रो किया, कौन से tips फॉलो किए, मैं आज बताने वाली हूँ। वीडियो को स्किप मत कीजिए, पूरा वीडियो देखिए, पसंद आए तो सब्सक्राइब कीजिए। सबसे पहला और बेहतरीन टिप जो मैंने फॉलो किया है वो है ओवर वाटरिंग ना करना। इस पौधे को ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि ये डेजर्ट का पौधा है, डेजर्ट में ग्रो करने वाला पौधा है और ये succulent का प्लांट है। succulent plant में ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती, कम पानी देना है, ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी नहीं करना है, ड्रेनेज होल्स अच्छे से चेक करना है, इन चीज़ों का ध्यान रखें। दूसरा टिप है, जब भी पॉट, एलोवेरा पॉट के नीचे से जड़ें निकलने लगती है, बाहर आपको प्रोट्रूड हो जाती है, बाहर को निकलने लगती है, तब आपको इसमें ज़रूर रिपॉट करना है, दूसरे गमले में आपने चेंज कर देना है, तभी पौधा अच्छे से ग्रो कर पाता है। तीसरा टिप है लेस फर्टिलाइज़र। इसको ज़्यादा फर्टिलाइज़र बिल्कुल भी ना दे, इसको कम फर्टिलाइज़र की ज़रूरत होती है। दो महीने में एक बार आपने फर्टिलाइज़र देना है। ऑर्गेनिक खाद जैसे कि गाय की खाद, किचन कंपोस्ट या वर्मी कंपोस्ट आपने देना है। अगर आप विंडो में, इंडोर्स में ग्रो कर रहे हैं, बालकनी में ग्रो कर रहे हैं, ये चीज़ें आपके पास नहीं है तो आप लिक्विड ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र जैसे कि राइस वाटर या ऑनियन पील वाटर या बनाना पील वाटर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट टिप है एलोवेरा का लोकेशन, कहाँ पे इसको ग्रो करते हैं, कहाँ पे रखते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जहाँ पे ब्राइट सनलाइट आती हो ऐसा लोकेशन आप सेलेक्ट करें एलोवेरा के पौधे के लिए। इंडोर्स में अगर आप इसको ग्रो कर रहे हैं तो सन्नी विंडो आप चूज कीजिए, और अगर सनलाइट इसको नहीं मिलता है तो पत्ते पीले हो जाते हैं और लीव्स गिरने लगते हैं। इस वीडियो में आप क्लियरली देख सकते हैं, वीडियो को स्किप मत कीजिए क्योंकि मैंने सारे एलोवेरा के पौधे जो एक पौधे से मैंने ग्रो किए वो सारे मैंने इस वीडियो में कैप्चर करके आपको दिखाया है। मेरे tips को ज़रूर फॉलो कीजिए, आप भी एक एलोवेरा का फॉरेस्ट अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टिप है पॉटिंग मिक्स। जब भी आप एलोवेरा को ग्रो करते हैं तो पॉटिंग मिक्स काफ़ी की रोल प्ले करता है पौधे को हेल्दी रखने में। अभी जो मैं प्रपोर्शन बताऊंगी उसी प्रपोर्शन में आपने पॉटिंग मिक्स लेना है। यह आप देख सकते हैं मेरे खूबसूरत से एलोवेरा के फूल को कितने खूबसूरत है। पौधा जब चार साल का हो जाता है तभी इसमें फूल आते हैं। तो अभी जो पॉटिंग मिक्स है आपने क्या करना है, दो पार्ट जो है गार्डन सॉइल आपने लेना है और एक पार्ट जो है ऑर्गेनिक खाद आपने लेनी है, जैसे कि गाय की खाद, किचन कंपोस्ट जो भी है, एक पार्ट आपने लेना है और एक पार्ट जो है कोकोपीट आपने लेना है और एक पार्ट जो है कोई भी कोर्स सैंड आपने लेना है। इस मात्रा में लेंगे तो एलोवेरा का पौधा अच्छे से ग्रो करेगा। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टिप है जो आपने फॉलो करना है वो है ड्रेनेज होल्स। ड्रेनेज होल्स अच्छे होने चाहिए। हमेशा जब पानी देते हैं एलोवेरा के पौधे के पॉट को अच्छे से चेक करें नीचे से पानी निकल रहा है कि नहीं, नहीं तो पौधा अंदर ही सड़कर गल जाता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान दें।
टिप है एलोवेरा के पत्तों का पीला होना। काफ़ी पौधों में आप देख सकते हैं एलोवेरा के पत्ते पीले होने लगते हैं। इसका रीज़न है कम पानी देना या ज़्यादा पानी देना। ज़्यादातर ओवर वाटरिंग की वजह से होता रहता है, तो आप पानी सही मात्रा में दें। नेक्स्ट है एलोवेरा का ब्लूमिंग टिप। आपके भी एलोवेरा के पौधे में आपको फूल चाहिए तो इन tips को फॉलो कीजिए। आपके एलोवेरा का पौधा जब चार साल का होगा तभी इसमें फूल आएंगे और पौधा हेल्दी होगा और इसको पाँच से छः घंटे की धूप मिलती रहेगी, आउटडोर्स में रहेगा तभी इसमें फूल आएंगे। तो इन चीज़ों का ध्यान दें अगर आपको अपने एलोवेरा के पौधे में फूल चाहिए तो। एलोवेरा से रिलेटेड कोई भी डाउट है आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखिए, मैं आपके सारे सवालों का जवाब दूंगी। अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं जल्द ही एलोवेरा के हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में वीडियो अपलोड करने वाली हूँ और एलोवेरा जेल कैसे बनाकर घर में प्रिजर्व किया जाता है इसके बारे में भी वीडियो अपलोड करूँगी। आप अपना प्यार ज़रूर बनाए रखिएगा और मेरे वीडियो वॉच करते रहिएगा। Thank you.